Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ चिकन की ऑथेंटिक रेसिपी जो कि बनाना है बहुत ही आसान। तो सबसे पहले एकदम बिल्कुल वन पॉट में बन के तैयार हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, कुकर लेना है। कुकर में आपको डाल देना मस्टर्ड ऑयल, उसके बाद आपको डाल देना अदरक लहसुन का पेस्ट। तेल गर्म होने के बाद उसके बाद आपको डाल देना है चिकन। डायरेक्टली आप चिकन डाल देंगे और उसे अच्छे तरीके से भून देंगे। एकदम बिल्कुल इस तरीके का कलर आ जाएगा ना, तब तक आप भूनते ही रहेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा कि जो बिसाइंदा होता है ना, उसका मतलब एकदम अजीब सा स्मेल होता है, वो उड़ जाएगा और बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी। देने के करके आप इसको क्या करेंगे, अलग निकाल लेंगे प्लेट में। अब हम इसी कुकर में और इसी तेल में हम बनाएंगे क्या, आगे का जो प्रोसेस है, मसाला वगैरह जो भी है हम इसी में तैयार करेंगे। तो सबसे पहले इसको क्या करेंगे, निकाल लेंगे। इसके बाद आपको जितना खड़ा गरम मसाला होता है ना, आपको उसमें डाल देना है, लाइक ज़ीरा, बड़ी इलायची, जितना गरम मसाला होता है सब डाल दें, ठीक है। इसके बाद आप क्या करेंगे, उसमें डाल देंगे प्याज। आपको दो से तीन मीडियम साइज के प्याज को डाल देना है। चिकन की क्वांटिटी पर डिपेंड करता है। ट्रांसपेरेंट सा हो जाएगा तब आपको क्या करना है, बिल्कुल ब्राउन वगैरह नहीं करना, बस हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तब उसमें आपको मोटा मोटा कट करके टमाटर डाल देना है। उसके बाद आपको डाल देना है अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके बाद आपको कुछ मसाले डाल देने हैं, पाउडर वाले मसाले जैसे धनिया, हल्दी, मिर्चा, कश्मीरी लाल मिर्च, ये सब कुछ आप डाल के क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा दही भी ऐड कर देंगे। इससे क्या होगा, बहुत अच्छा टेस्ट भी आ जाएगा, थोड़ा खट्टा। और अभी वैसे भी ना टमाटर का जो कॉस्ट है बहुत ज़्यादा हो चुका है, तो उस थोड़ा सा ना दही को ऐड करना ही पड़ता है। तो इसके बाद क्या करना है, पानी डाल देना है, थोड़ा सा नमक डाल देना है, टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। उसके बाद क्या कर दिएगा, लिड लगा के तीन सीटी आने दीजिएगा हाई फ्लेम पे। तीन सीटी के बाद प्याज जो है ना बिल्कुल गल के तैयार हो चुका होगा। इस तरीके से दो तीन चम्मच दो तीन बार इस तरीके से मिला लीजिएगा। इसके बाद क्या करना है, चिकन को ऐड कर देना है। कुछ नहीं करना है, चिकन को ऐड करने के बाद आपको डायरेक्टली पानी लगा, पानी डाल देना है इसमें। जितने, जितना क्वांटिटी का आपको पानी चाहिए, जितना आपको शोरबा चाहिए या ग्रेवी चाहिए, वो उतना पानी आप लगा देंगे और थोड़ा गरम मसाला डाल देंगे, जिससे जो पिसा हुआ गरम मसाला है ना वो डाल देंगे, ठीक है। और वो उससे बहुत अच्छा स्मेल भी आ जाएगा और साथ में टेस्ट भी बहुत बढ़ जाएगा। उसके बाद इसको बस आप एक से दो सीटी ही लगाएंगे। उसके बाद बिल्कुल नेचुरल रिलीज होने देंगे आप उसका स्टीम। इसके बाद आप ढक्कन खोलेंगे तो इस तरीके का चिकन बन के तैयार होगा। देन आपको क्या करना है, इस पर से थोड़ा सा धनिया पत्ती स्प्रिंकल कर देना है, हरा धनिया और अदरक दोनों को स्प्रिंकल कर देंगे। इस तरीके का बन के तैयार हो जाएगा। ज़बरदस्त हमारा चिकन बन के तैयार है। तो हमारी ज़बरदस्त ही चिकन की रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को कर देंगे सब्सक्राइब, करेंगे लाइक, करेंगे कमेंट करेंगे।